Hello friends, how are you all? मैं Hukum Patel, lecturer English, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लास्ट ईयर जो lecturer English का एग्जाम हुआ था उसके क्वेश्चन पैटर्न का और उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन थे, स्पेशली ग्रामर के जो 40 नंबर का क्वेश्चन था वो कैसा था और किस पैटर्न में व्यापम ने वो क्वेश्चन पूछे थे। तो अगर आप lecturer English की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं अभी आने वाले वैकेंसी में, तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हम इस चैनल में आपको लास्ट ईयर के जो, अ, एग्जाम हुए थे उनसे रिलेटेड उनके पैटर्न्स और उनसे रिलेटेड बहुत सारी अच्छी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस और इंफॉर्मेटिव चीजें इस चैनल में लाते रहेंगे। मैं अपना सेल्फ एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ आने वाले बहुत सारे वीडियोस में शेयर करूंगा, क्योंकि मैं लास्ट ईयर ही सेलेक्टेड एक कैंडिडेट रहा हूं लेक्चरर इंग्लिश में। अभी बहुत अच्छे मार्क्स लाकर मेरा मैंने अपना सिलेक्शन ई कैडर में कराया था और अभी मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल में वर्किंग हूँ। तो अभी आप इस वीडियो में जानेंगे ग्रामर के जो 40 नंबर के क्वेश्चंस थे वो कैसे थे और कौन से पैटर्न में व्यापम ने दिया था। आगे आने वाले और भी वीडियोस में हम बहुत सारे और भी अच्छे और इससे रिलेटेड चीजें अपने चैनल में लाते रहेंगे। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो ये रहा आपके इंग्लिश का पेपर, जो सेट ए का पेपर था। इसमें हम ग्रामर के 40 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आगे आने वाले वीडियोस में जो बाकी के क्वेश्चन है वो देख लेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा हो, है ग्रामर का। इसके जितने भी क्वेश्चन थे मैं बता दूं थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड थे। इस वीडियो में हम उस कॉम्प्लिकेशन को क्लियर करने की कोशिश करेंगे और आपको समझाएंगे कि कैसे आप उस तरह के क्वेश्चन के आंसर आपके आने वाले एग्जाम्स में लगा सकते हैं। आप lecturer English की तैयारी करने वाले स्टूडेंट नहीं भी हैं, मतलब जो बाकी सब, अ, जो पेपर है उसके तैयारी करने वाले हैं, फिर भी ये क्वेश्चंस देख लीजिए, क्योंकि इंग्लिश का क्वेश्चन है, इस तरह के पैटर्न में क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में, मतलब किसी भी पोस्ट के लिए पूछा जा सकता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन था ग्रामर का lecturer English के लिए। Owing to ill luck, he, he met with a bad accident on the eve of his examination. मतलब ये owing to ill luck मतलब जो बुरा किस्मत या बेकार किस्मत लेते हुए उनके साथ क्या हो गया, एग्जाम के इवनिंग को ही उनका क्या हो गया, एक्सीडेंट हो गया। अब क्या बोला जा रहा है, choose the most appropriate transformation of the above sentence, simple sentence to compound sentence. ये एक सिंपल सेंटेंस है, इसको कंपाउंड सेंटेंस में चेंज करने के लिए बोला गया है। मैं बता दूं इस पेपर में सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस हमको देखने को मिले थे। अ, तो सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन का जो टॉपिक है, है ना, उसको आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं इस टॉपिक का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से बने हुए जो सेंटेंसेस होते हैं उसको कंपाउंड सेंटेंसेस बोलते हैं। मैं बता दूं कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, कंजंक्शन दो तरह के होते हैं, कोऑर्डिनेटिंग और सबऑर्डिनेटिंग। और सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से बनने वाले जो सेंटेंस होती है वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहलाती है। और ये जो दो, जिस सेंटेंस में दोनों में से कोई भी कंजंक्शन या किसी भी तरह का कंजंक्शन नहीं आता हो, वैसे सेंटेंस को सिंपल सेंटेंस बोला जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो इसका सही आंसर होगा हमारा option number D, he was unlucky and therefore met with a bad accident on the eve of his examination. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में। तो ये है question number 2, alas the youth should pass away. ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है और इसमें ये बोला गया है कि इस एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को आपको किस में चेंज करना है, आपको चेंज करना है टू असर्टिव सेंटेंस। ठीक है, असर्टिव सेंटेंस में चेंज करना है। असर्टिव सेंटेंस Interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, ऐसे पांच तरह के एक और तरह का डिवीजन होता है सेंटेंस का, ठीक है। तो उसमें एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को असर्टिव सेंटेंस में चेंज करने बोला गया, उसका मीनिंग को चेंज किए बिना, है ना। अलास मीन्स होता है बड़ी दुख की बात है, है ना, बहुत दुखद है कि जो यूथ था वो पास, पास हुए, मतलब उसका डेथ हो गया। तो यहाँ पर इसका सही ऑप्शन होगा option number B, it is sad to think that, है ना, ये बहुत दुख की बात है कि क्या हो गया, you, youth should pass away. तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बाकी के जो ऑप्शन है वो करेक्ट सेंस नहीं बना रहा है, वो उनकी जो मीनिंग है उसको चेंज कर दे रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या था, the hammer and sickle is flying over the communist party office. यहाँ पर, अ, एक इडियम्स एंड फ्रेजेस अगर आप पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो इस चैनल में हम आगे पढ़ाएंगे आपको, बहुत सारे अच्छे और, अ, जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम की व्यू से ऐसे। तो दूसरा देखेंगे तो the hammer and sickle together forms the symbol of the communist party. यहाँ पर बोला क्या गया है देखिए, choose the, uh, sentence in which the subject and verb agreement in correct according to the meaning of the sentence. Subject and verb agreement मतलब जो हेल्पिंग वर्ब्स है, है ना, वो करेक्ट किस में है किस में नहीं है वो बोला गया है। तो ऑप्शन नंबर वन और option number C, bread and butter is the main concern of the common man. Bread and butter means, bread and butter किसको बोलते हैं, अ जॉब और activities that provides you money to live, है ना, एक ऐसा जॉब या एक्टिविटी जो आपको जीवन जीने के लिए पैसा प्रोवाइड करता है, उस जॉब को ब्रेड एंड बटर बोला जाता है, ठीक है। तो एक जो ब्रेड एंड बटर है वो ही आजकल की दुनिया में या आज अभी के समय में आज लोगों का मुख्य चिंता का विषय है। तो ये वाला और ये वाला, पहला और तीसरा दोनों सही है, सेकंड और फोर्थ गलत है क्योंकि जो ये जो इडियम्स एंड फ्रेसेस है उसको करेक्ट वे में नहीं रखा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसमें सही हो जाएगा थर्ड में, option number B, only one and third is और करेक्ट, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं ऑप्शन, अ, क्वेश्चन नंबर फोर में। क्वेश्चन नंबर फोर कैसा था वो देख लीजिए। He is the boy who broke the window, है ना, the underline clause is in the above sentences. इस सेंटेंस में ये जो क्लॉज है वो कौन सा क्लॉज है, नाउन क्लॉज है, एडजेक्टिव क्लॉज है, रिलेटिव क्लॉज है कि नॉन फाइनाइट क्लॉज है। तो देखिए ही इज द बॉय, ये वो लड़का है जिसने विंडो ग्लास को तोड़ा था। तो उस लड़के का विशेषता बता रहे हैं ना कि वो कौन सा लड़का है, वो लड़का है जिसने विंडो ग्लास को तोड़ा था। तो ये क्या होगा, विशेषता बता रहा है, इसका आंसर एडजेक्टिव क्लॉज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव Clause. क्लियर है। Clause के भी वीडियोस आपको इस चैनल में मिल जाएंगे, ठीक है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बॉक्स में दे दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं। आगे चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन था question number five, identify the most appropriate, uh, choice that express the following sentence in indirect speech. ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच है, मतलब नरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका सही आंसर क्या होगा आप देखिए, he says I am glad to be here this evening, है ना, ये present tense, uh, present simple tense का एक क्वेश्चन है ना। प्रेजेंट सिंपल टेंस में क्या होता है उसको हम पास्ट में चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। He says that he is glad to be here this morning, this evening, ये वाला क्वेश्चन आएगा, देखिए कहाँ पर है, है ना। तो ऑप्शन नंबर इसका अगर हम देखते हैं तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, he says he is glad to be here this evening. देखो बाकी के क्वेश्चन में हियर को देयर में चे-, चे-, चेंज करते हैं, दिस को दैट में चेंज करते हैं, लेकिन वो जब पास्ट टेंस का एग्जाम्पल होता है तब, है ना, और इसको जब सैड में चेंज करते हैं तब, लेकिन ये क्योंकि प्रेजेंट टेंस का, प्रेजेंट सिंपल टेंस का एग्जाम्पल है, इस कारण से इसको हियर का हियर ही रखेंगे, दिस का दिस ही रखेंगे। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज, अ, हुए थे और इसको देयर या तो दैट में चेंज किए थे, लेकिन यहाँ पर इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ओके, चलिए आगे के क्वेश्चन च-, में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में, uh, when can their glory fade, ठीक है, उनका ग्लोरी कब कम हो सकता है, फेड हो सकता है। तो यहाँ पर ये बोला गया है choose the most appropriate transformation, फिर, फिर से sentence transformation, uh, of the above in interrogative sentence into assertive. Interrogative sentence को असर्टिव सेंटेंस में बोला, चेंज करने के लिए बोला गया है। जैसे कि मैंने बताया था असर्टिव मीन्स अपना सिंपल सेंटेंस होती है, है ना, उसको असर्टिव सेंटेंस बोलते हैं, अफर्मेटिव को ही, ठीक है, अफर्मेटिव असर्टिव। तो अफर्मेटिव चेंज करने के लिए बोला गया है, तो हमारा सही ऑप्शन इसका हो जाएगा their glory can ever fade, उसकी ग्लोरी कभी फेड मतलब शायद ही फेड हो सकती है। बाकी तो इसमें नेवर है, है ना, ये नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सिक्स का। सेवन देखिए, I am writing letter, तो इसको किस, ये कौन सा क्वेश्चन है, which of the following sentence correctly transform the above sentence in the progressive form of the perfect, progressive form of the perfect इसमें चेंज करना है बोला गया है ना, इस क्वेश्चन को प्रोग्रेसिव फॉर्म ऑफ परफेक्ट मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस वाले फॉर्म में चेंज करना है, ठीक है, इसको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस फॉर्म में, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में have been लगता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, I have been, uh, writing letter since ten o'clock this morning, ठीक है, प्रोग्रेसिव फॉर्म बोला जाता है कंटिन्यूअस फॉर्म को ही, और प्रोग्रेसिव का परफेक्ट बोला गया, इसका आंसर परफेक्ट कंटिन्यूअस, इस चीज़ को समझना है आपको, है ना। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, a man's modesty is in inverse proportion to his ignorance. ये एक क्वेश्चन है जो कोई पर्सन होती है, है ना, उसका जो शालीनता या उनमें जो विनम्रता होती है वो उसके अज्ञानता के अपोजिट प्रपोजन में होता है। कैसे प्रपोजन में, इनवर्स मीन्स उल्टा प्रपोजन है, उल्टे अनुपात में होता है, मतलब जैसे जैसे जितना ज़्यादा कोई भी आदमी अज्ञान होगा उतना ही कम उसमें मॉडेस्टी या विनम्रता होगी। तो अब ये बोला गया choose the most appropriate transformation of the above sentence to complex, इसको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में चेंज करने के लिए बोला गया है। तो देखिए जो हमने बोला उसको सही सही कौन सा सेंटेंस यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर अगर हम सी देखते, ऑप्शन नंबर अगर बी देखते हैं, the more ignorant a man is the less modest he is, है ना, जितना ज़्यादा इग्नोरेंट या अज्ञान एक आदमी होगा उतना ही कम विनम्र वो होगा। और यही कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, बाकी तो, तो जैसे देखिए a man modesty and, and लग गया, एंड मतलब वो क्या है, अ, एक कंजंक्शन है, कौन सा कंजंक्शन है, एक कोऑर्डिनेटिव कंजंक्शन है, है ना, तो इसका आंसर ये तो नहीं होगा, तो अपना सही आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में, Mary was trembling and was clutching my hand, Mary trembling कर रही थी, कांप रही थी और मेरा हाथ क्लच कर रही थी, क्लच करना मतलब पकड़ना। और Mary was terrified and was clutching my, दोनों में ये बोला गया है कि ऐसा कौन सा सेंटेंस है जिसमें, है ना, जो अंडरलाइन वर्ड है वॉज, उसको हटाया जा सकता है, ठीक है, इलिप्स किया जा सकता है। इलिप्स करना मीन्स उसको हटा देना, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे पहला जो क्वेश्चन है Mary was trembling and was clutching my hand, तो यहाँ इसको Mary was trembling and clutching my hand बोला जा सकता है, वॉज इसमें से इलिप्स किया जा सकता है, लेकिन इसमें से मैरी वॉज टेरिफाइड, मैरी डरी हुई थी और क्या कर रही थी, and was clutching my hand, और मेरा हाथ पकड़ी हुई थी, तो इस कारण से इसको नहीं हटाया जा सकता, पहले में हटाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर नाइन्थ का ए हो जाएगा, सिर्फ पहले को इसमें इलिप्स किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन था that you should say to say so surprises me, यह कि आप ऐसे बोलेंगे वो मुझे सरप्राइज किया। In the above sentence the noun clauses, इस सेंटेंस में जो नाउन क्लॉज है, ये वाला जो एरिया है that you should say so, इतना नाउन क्लॉज होगा इसका। यह कि आप ये बोलेंगे उसने मुझे क्या किया, सरप्राइज कर दिया। तो ये क्या है, ये सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है, सब ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है, सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है कि क्या है। तो ये तो बहुत क्लियर हो रहा है, ये जो सेंटेंस है, ये जो वर्ब है ना सरप्राइज, उसका सब्जेक्ट के रूप में है, है ना। ये जो नाउन क्लॉज है सब्जेक्ट की जगह में है, तो सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर था। इलेवन देखिए, select the option that best express the following sentence in active form. Passive form में है उसको एक्टिव फॉर्म में पूछा गया, तो I remember being taken to the zoo, तो इसका सही ऑप्शन होगा I remember them taking me to the zoo. I remember, मैं मुझे वो लोग जो मुझे जू ले जा रहे थे वो लोग याद है, I remember them taking me to to the zoo, है ना। ट्वेल्थ देखिए, it is proclaimed that all man found with arms will be shot. यह घोषणा किया गया था कि जो, जो भी आदमी हथियार के साथ देखा जाएगा उसको क्या कर दिया जाएगा, शूट कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा। तो इसमें choose the most appropriate transformation of complex sentence to simple. जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है ये कॉम्प्लेक्स में है, उसको सिंपल में बोला गया है चेंज करने के लिए, ठीक है। तो सिंपल में किसी तरह का कंजंक्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखो ट्वेल्थ का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि according to the proclamation all the men found with arms will be shot. क्योंकि देखिए इट इज सैड दैट, ये अपन ये बोल सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो जाता है जहाँ भी दैट लगता है, दैट, हु, वेयर, इस तरह का, ठीक है। तो ये तो ऑलरेडी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, उसको सिंपल में चेंज करने के लिए बोला गया, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इन सारे टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ने के लिए हमारे चैनल में जरूर बने रहिए। आगे आने वाले समय में सभी टॉपिक्स को अच्छे से और हमारे व्यापम के जो पैटर्न है उसके हिसाब से हम इन पूरे टॉपिक्स को पढ़ाने की कोशिश करेंगे, जिस पैटर्न में वो क्वेश्चन दे रहे हैं उसी पैटर्न में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। We must eat और we can not live, choose the most appropriate transformation of our compound sentence to simple. ये भी एक कंपाउंड सेंटेंस है क्योंकि इसमें और एक कंजंक्शन लगा है, है ना, और कंजंक्शन लगा है, इस कारण से वो कंपाउंड सेंटेंस है। अब उसको सिंपल सेंटेंस में चेंज करने बोला है। सिंपल सेंटेंस मतलब जिसमें कोई भी कंजंक्शन ना हो। तो we must eat to live, हमको जीने के लिए खाना जरूर खाना चाहिए। वी मस्ट ईट, हम मतलब अवश्य खाना खाना पड़ेगा, है ना, we must eat to live. अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 14। As soon as he got the telegram he left in the in a taxi. जैसे ही उसको टेलीग्राम मिला वो टैक्सी में निकल गया। इसको क्या करने बोला है, appropriate transformation of the complex sentence to compound. ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में है, कॉम्प्लेक्स में क्यों है, एज सुन एज जो कंजंक्शन है वो एक, अ, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, और जहाँ पर सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन लगता है वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहलाती है, और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन वाला क्या कहलाता है, कंपाउंड कहलाता है। कंपाउंड, अब कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन किसमें है, देखो नो सुनर, ये भी एक सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है तो ये भी नहीं आएगा, ठीक है। The moment he got the telegram he left, ये भी एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। He left in a taxi when, ये भी कॉम्प्लेक्स हो गया वेन के कारण से, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी है इसका सही answer, he got the telegram and, मैंने बताया था, ठीक है, फॉर एंड और बट यट, ये ऐसे कुछ कंजंक्शन है जो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में, ओ my love is red, red ये एक चार सेंटेंस दिया, दिया गया है और ये पूछा गया है, ये फिगर ऑफ स्पीच का क्वेश्चन है, है ना। Figure of speech, figure of speech बहुत तरह के होते हैं और उससे रिलेटेड 4 से 5 क्वेश्चन आया था, मैं बता दूं, सिमिले, मेटाफोर, इलस्ट्रेशन, हाइपरबोले और, और भी बहुत सारे क्वेश्चंस। तो अगर ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़-, करने के लिए ना आपको सारी चीज़ों को समझना जरूरी है, ठीक है। तो इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर 15 का डी, हाइपरबोले, ठीक है। हाइपरबोले मीन्स होती है अतिशयोक्ति, है ना, अतिशयोक्ति। इन, इन सारे चीज़ों को अच्छे से आने वाले वीडियोस में हम समझाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं question number 16, choose the sentence that incorrectly uses the main clause in the conditional sentence. ऐसा सेंटेंस, अ, चुनिए जो मेन क्लॉज को सही सही बताया गया है, है ना। यहाँ पर चार सेंटेंस है, इन चारों सेंटेंस में एक सेंटेंस ऐसा होगा जहाँ पर मेन क्लॉज गलत होगा, है ना। कि जो जिसमें सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज होते हैं ना, वो उसमें मेन क्लॉज भी होता है, एक मेन क्लॉज होता है, एक सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज होता है। इस सेंटेंस में देखेंगे, if you want to lose weight, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, you should eat less bread, तुमको you should eat less, less bread, तुमको कम ब्रेड खाना चाहिए, ये तो करेक्ट है, है ना। यहाँ पर इनकरेक्ट को ढूंढने के लिए, अगर तुम वेट लॉस करना चाहते हो तुमको कम खा-, रोटी खाना चाहिए, तो सही है, ये गलत तो ये नहीं आएगा। ये वाला जो पहला वाला है ना, वो हमारा, अ, क्या है, सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज है ना, और इधर जो है आगे सेंटेंस वो मेन क्लॉज होगा। तो ये सभी में ये वाला सेम, सेम है, देखो सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज सेम है, मतलब जो डिपेंडेंट क्लॉज है वो सेम है, हमको इधर से मतलब है पीछे वाले से, वही क्या होगा, मेन क्लॉज होगा, तो पहले का सही है। तो if you want to lose weight, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, you had better eat less bread, सही रहेगा कि कम ब्रेड खाओ, ये भी सही हो गया। If you want to lose weight, अगर तुम वेट लॉस करना चाहते हो ईट लेस ब्रेड, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर डी अगर आप देखेंगे तो ये क्या बोला, देखो अगर तुम वेट लॉस करना चाहते हो you should have been eaten less bread, तुमको कम ब्रेड खाना चाहिए था, तो ये गलत हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही ऑप्शन है, ठीक। अगला चलते हैं ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 17 में, insert a suitable article from the given choice, suitable article. तो देखिए फ्रेंच पोर्तुगीज दोनों में द यूज होगा, ठीक है। The French live in France and the Portuguese live in Portugal, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है 17 में, ठीक है। 18 में अगर हम चले, choose the incorrect sentence, incorrect sentence को चूज करने के लिए बोला गया है। He is taller than me, ये तो सही है, ठीक है। He is taller than me, वह मुझसे ऊंचा है। He is taller than I, I नहीं लगता, ऑब्जेक्ट लगता है, तो ये गलत हो गया। This books are for you and I, ये भी सही है। This books are you and me, ये गलत है ना, ऑब्जेक्ट नहीं लगता इस तरह के सेंटेंस में, सब्जेक्ट यूज होता है, यू एंड आई तुम्हारे और मेरे लिए, ठीक है। तो ऑप्शन ये हो जाएगा आपका ए सही, पहला और तीसरा इसका सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 19, you are to put in central heating, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा, जहां भी इस तरह का सेंटेंस हो इसका आंसर दिया जाए तो यस I ought to में नहीं बल्कि यस आई शुड में दिया जाता है। जैसे आप देखेंगे ऑप्शन नंबर ये yes I suppose I should, इसका सही आंसर होगा, ठीक है। 20 देख लेते हैं, बीसवां नंबर का question, grandfather's private zoo is इस वीडियो में हम 20 क्वेश्चन ही देख पाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, आगे चलेंगे तो आगे नेक्स्ट पार्ट में हम आगे के 20 क्वेश्चन देख लेंगे, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, grandfather's private zoo is a wonderful book by Ruskin Bond, है ना। Grandfather's private zoo Ruskin Bond का सब एक बहुत ही सुंदर सा और अच्छा सा बुक है। इसको क्या क्या बोला गया है, इसको एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में choose the most appropriate transformation of assertive sentence को एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में चेंज किया गया है। तो ऑप्शन पहला इसका सही आंसर होगा what a wonderful book grandfather's private zoo of Ruskin Bond is, जिसमें आखिरी में ऐसा मार्क्स लगे हैं। तो इस तरह से कुल 20 क्वेश्चन हुए ग्रामर के, इंग्लिश लेक्चरर के लास्ट ईयर 2019 का जो क्वेश्चन पेपर था उसका। आई होप कि आपको सारे क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा अच्छा लगा हुआ और थोड़ा बहुत क्वेश्चन समझ में आए होंगे। चैनल में न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम आने वाले समय में आपको शिक्षक भर्ती से रिलेटेड और लेक्चरर के जो इंग्लिश के सिलेबस है उसको अच्छे से कवर कराएंगे। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।